हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Digital Circuit के बारे में बात करेंगे। Digital Circuit वो सर्किट होता है जो कि हमारा डिजिट ज़ीरो और एक पे काम करता है, मतलब जो बाइनरी नंबर पे काम करता है। डिजिटल नंबर को लॉजिक सर्किट भी कहते हैं। लॉजिक सर्किट इसलिए कहते हैं क्योंकि लॉजिक हमारा ज़ीरो और वन पे काम करता है। कंप्यूटर, कैलकुलेटर, हमारा मोबाइल फ़ोन्स Digital Circuit के ही उदाहरण है। Digital Circuit की बात करें तो Digital Circuit हमारे दो तरीके से होते हैं, दो टाइप के होते हैं। पहला होता है Combinational Circuit और दूसरा होता है Sequential Circuit. Combinational Circuit की बात करें तो Combinational Circuit वो सर्किट होता है जिसका प्रेजेंट आउटपुट सिर्फ और सिर्फ उसके प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड करता है। The combinational circuit as a circuit whose output present output depend only on only its present input. तो सिंपल अगर हम इसके उदाहरण में देखें तो इसके उदाहरण हमारे adder, subtractor, multiplexer, demultiplexer, encoder और डिकोडर। ऐसे ही अगर हम Sequential Circuit की बात करें तो Sequential Circuit वो सर्किट होते हैं जिनका जो प्रेजेंट आउटपुट होता है वो प्रेजेंट इनपुट के साथ साथ में इसका जो पहले से आउटपुट था उस पर भी डिपेंड करता है। इसके एग्जाम्पल है हमारे flip flop, register, counter, clock इत्यादि। तो सिंपल अगर हम बात करें कि एक्चुअल में क्या Combinational Circuit, अगर हम डेफिनेशन थोड़ा अलग जाए, जैसे इसका उदाहरण हमने लिया एडर। एक अगर एडर का उदाहरण लेके अगर हम इसे समझना चाहें तो <clears throat> जैसे हमारे पास एक हमने टेबल लिए, ये हमारे पास एडर है, दो इन दो इनपुट का एडर है जिसका इनपुट ए ए है और बी है। तो पहले कंडीशन में हम क्या करते हैं, इसके इनपुट में पहले कंडीशन में हम वन और थ्री रखते हैं, तो इसने आउटपुट में दे दिया three plus one is equal to four. फिर हम इनपुट में हमने A is equal to four रखा और B is equal to five रखा, तो इसने आउटपुट में नाइन दिया। ऐसे ही हमने कि हमने ए की जगह दो रखा और बी की जगह तीन रखा, तो आउटपुट में इसने हमें फाइव दिया। तो ये जो आउटपुट है इसका थर्ड नंबर का, ये किसी भी तरीके से इससे पहले वाले पे डिपेंड नहीं कर रहा, और ना ही इसका ये जो ये वाला आउटपुट है ये इस पे डिपेंड कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ अभी इसके प्रेजेंट इनपुट पे ही डिपेंड कर रहा है। तो ये होता है हमारा Combinational Circuit. और जैसे Sequential Circuit में हमने देखा कि इसका जो प्रेजेंट आउटपुट होता है वो उसके प्रेजेंट इनपुट के साथ साथ में पहले वाले आउटपुट पे भी निर्भर करता है। और उदाहरण में हमने इसके देखे थे फ्लिप फ्लॉप, रजिस्टर, काउंटर। तो इसका भी हम एक उदाहरण देखते हैं। आ, मान के चलिए हमने एक काउंटर लेके रखा है, एक गेट पे हमने काउंटर लगा दिया। अब ये काउंटर का काम क्या है? काउंटर का काम ये है कि जैसे जितने लोग गेट से अंदर आएंगे वो इनको काउंट करेगा और उसको ऐड करके सिंपल आउटपुट में देता रहेगा। तो मान के चलिए पहले आ, स्टार्टिंग में इसकी मेमोरी में मतलब पहले कोई नहीं है तो इसकी मेमोरी में ज़ीरो स्टोर है। और उसके बाद क्या हुआ कि दो बंदे आए, तो इसने सिंपल काउंटर ने देखा, काउंटर ने काउंट किया और इसका आउटपुट दे दिया हमारा टू। इसने सिंपल ऐड किया, यहाँ से जैसे कि दो आया तो ये इसका आउटपुट दो आया और ये दो आके यहाँ पे इसके मेमोरी में स्टोर हो गया। मतलब इसका जो पहले वाले का आउटपुट था तो ये कहाँ यहाँ के स्टोर हो जाएगा। फिर मान के चलिए एक कोई बंदा आया तो फिर इसने दिया two plus one is equal to, यहाँ पे मतलब कुल मिला के थ्री हो गए। तो फिर क्या करेगा, इसको अपडेट करके ये मेमोरी में फिर इसको टू की जगह फिर ये थ्री कर देगा। फिर यहाँ पे हमारा थ्री हो जाएगा मेमोरी में। फिर नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हमारे पास फोर बंदे फिर आए, चार लोग फिर आए, तो ये हो जाएगा सेवन। तो इस तरीके से साइकिल चलता है। अब यहाँ पे अगर बात करें तो इसका जो प्रेजेंट आउटपुट है, जैसे इसकी बात करें तो ये इन दोनों पे डिपेंड कर रहा है। इसकी बात करें तो ये अभी के इनपुट के साथ साथ में पहले क्या आउटपुट था उस पर भी डिपेंड करता। तो ये होता हमारा सीक्वेंस Sequential Circuit. अब सिंपल अगर हम इसके ब्लॉक डायग्राम की बात करें तो ये हमारा Combinational Circuit का ब्लॉक डायग्राम है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ से आप कुछ भी इनपुट देंगे यहाँ से ये आउटपुट दे देगा। और ये हमारा Sequential Circuit का ब्लॉक डायग्राम है, इसमें हमारा यहाँ पे ये Combinational Circuit लगा हुआ है और मेमोरी लगा है। तो अगर Sequential Circuit की बात करें तो Sequential Circuit एक तरीके का हमारा Combinational Circuit ही होता है। इसमें फीडबैक में हम एक मेमोरी एलिमेंट लगा देते हैं जो कि डेटा स्टोर करके वापस हमारा कॉम्बिनेशन सर्किट के इनपुट में फिर से देता है। तो जैसे हमने देखा कि कॉम्बिनेशन सर्किट में हमारा मेमोरी की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती, जबकि Sequential Circuit में मेमोरी की ज़रूरत हमें पड़ती है। ऐसे अगर बात करें तो इसकी स्पीड की बात करें तो Combinational Circuit में जो डेटा है ये सिंपल यहाँ से जाएगा, ये इसको प्रोसेस करेगा और आगे आउटपुट में देगा, ये इसका कोई एनालिसिस नहीं करता है। जबकि Sequential Circuit की बात करेंगे तो ये डेटा पहला हमारा यहाँ पे जाएगा, इसके बाद ये, ये पहला डेटा हमारा इनपुट डेटा यहाँ से आएगा, फिर ये हमारा जो मेमोरी होगी मेमोरी से डेटा को उठाएगा, फिर इन दोनों की जो भी ऑपरेशन होगा आउटपुट में देगा और बाकी डेटा जो आउटपुट होगा एक सीधे आउटपुट में दे देगा और दूसरा मेमोरी में स्टोर कर देगा। तो ये जो प्रोसेस होती है थोड़ी इसमें थोड़ा टाइम लगता है, तो ये स्लोअर हो जाता है। और हमारा ये वाला नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, its elementary building blocks are logic gates. ये इसके जो एलिमेंट्री बिल्डिंग ब्लॉक्स रहते हैं ये लॉजिक गेट होते हैं, जबकि जो Sequential Circuit होता है इसके uh, जो एलिमेंट्री बिल्डिंग ब्लॉक्स रहते हैं ये फ्लिप फ्लॉप रहते हैं। नेक्स्ट हम सिंपल यहाँ पे देख सकते हैं कि इनको इसका सर्किट इजी है और इसका सर्किट थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। तो इसका जो सर्किट होता है ये इजी रहता है बनाना, तब जबकि इसकी बात करें तो ये इसका सर्किट हमारा कॉम्प्लेक्स होता है। तो ये सिंपल था हमारा Digital Circuit के बारे में हमने इसके में बात की, और Combinational Circuit और Sequential Circuit में क्या अंतर होता है इसके बारे में हमने देखा। Thank you so much.